क्योंकि ये भारतीय मिठाई होने का भी दावर रखता है अजारों साल तक केवल इसको आयोगेदिक औसे दी के रूप में जाना जाता था एगरीकल्चर किसानों से चुड़ा हुआ है, गरीबों से चुड़ा हुआ है, मजदूरों से चुड़ा हुआ है और दुनिया की सबसे सस्ती मिठाई होने का भी देश का आम बजट पेश होने बाला है और 23 जुलाई 2024 को वित मंत्री निर्मला सीता रमन संसद में बजट खाशण देनी हर बार की तरहा ही इस बार भी केंद्रिय बजट से आम और खास सभी को बड़ी उम्मीदे है इस बीज चेंबर और फ्रेड इंडरस्ट्री ने अपनी तस मांगों को लेकर वित मंत्री को पत्र भीजा है इसमें इंकम टेक्स का नाम चेंज करने से लेकर मिडिल किलास और छोटे वैपारियों को राहत देने समेत अन्य मांगे बताई गई है वही उत्तर प्रदेश के आगरा का प्रसित पेठा वैपार मेंखाई की मार से प्रभावित हुआ है इस बजट सतर से पहले आगरा के पेठा वैपारियों की सरकार से कुछ उम्मीदे और कुछ बड़ी मांगे भी है इस विशे पर उनका क्या कहना है चुनिया पहँचान रही है, हजारों साल तक केवल इसको आभयदिक औसधी के रूप में चाना जाता था और हमारे इसको धार्मिक अनुष्टान में पहुत में आप मेहतो है और पॉस्टिक आहार जो गरीबों के लिए होता है यह उसमें भी हमारे लिए बहुत कारगार रहता है तो इसलिए इसके विसेश मेतो है और इसके वेपार को सरकारों की तुमारा प्रोसाइद करना चाहिए क्योंकि यह हमारा जो इंडियन ट्रेडिशनल स्वीट्स जिसको हम पेटा बोलते हैं हम चाहते हैं कि सरकार के अस्दक्षेव से यह पूरे फिस्ट पटल पर इसकी ख्याथी पराब दोनी चाहिए यह पेटा जो है कच्छे फल से बनता है और यह आयर्वेरिक के रूप में लिए जाता था पहले अब बहुत मिठाई के रूप में लिए इसे कि मद्यामबर के जो लेने वाले हैं उनको बेनेफिट मिले और यह गैस है गैस में सब्सीरी में छूट दी जाए और मैं तो जी चाहूँगा कि इनको करें यहां से जिक्ति पराइन हो गई है इसी कारव होगा कि दबादा से बस है प्रताव जो को आग मड़े जिसे ब अर्द सरकार पूर जाओ जाओ